नमस्कार। पैर में किसी भी प्रकार की समस्या होती है तो हमारा शरीर जो है उस पर परिलक्षित हो जाता है। कोई ना कोई समस्या हमें दिखनी शुरू हो जाती है, हमारी चाल बिगड़ जाती है। ऐसे ही कुछ समस्याएँ ऐसी हैं जो हमारे पैर के तलवों से संबंधित होती हैं और आजकल ये समस्या जो है आम तौर पर देखी गई है। पहले ये 60 साल की उम्र के बाद ही देखा जाता था कि पैर जो है वो ठंडे रहते थे, पैर गर्म रहते थे, पैरों में जलन होती थी या सरसराहट होती थी या सोते थे तब पैरों में सुन्न आ जाती थी। ये समस्याएँ पहले एक उम्र के बाद होती थी, लेकिन आजकल ये समस्याएँ ज़्यादा होने लगी हैं। कारण है इसका कि हमारे बैठने का जो पोस्चर है वो हमारी रीढ़ की हड्डी का लंबर का एरिया और हमारी जो कूल्हे की नसें हैं ये बहुत कमज़ोर होनी शुरू हो गई हैं। हमारे बैठने का तरीका गलत हो गया है। हम गाड़ियों में बैठते हैं या फिर हम चेयर्स पर बैठते हैं, उसकी वजह से ये बड़ी समस्या हो गई। पहले बैठने के तरीके नीचे हुआ करते थे, ऐसे गोमुखासन में बैठते थे, सुखासन में बैठते थे। आम जो बैठने का तरीका होता था वो यही होता था। जब हम थोड़ा सा ज़मीन से ऊपर उठने लगे तो हमारा शरीर भी जो है वो बीमारियों में ऊपर उठने लगा, बहुत सारी और भी बीमारियां होने लगी। आज की हमारी चर्चा पैर के तलवों की है, पैर के और इस हिस्से की है। अब इसको ठीक कैसे करें, इसका भी उपाय जो है वो हमें करना पड़ेगा। बहुत छोटे से उपाय हैं। मैंने आपको पहले भी एक दो चीज़ें बताई हैं, जैसे पैर में नारियल के तेल की मालिश, ये भी बहुत अच्छी जो है इसका अच्छा उपाय है। तो आप क्या करें, सिंपल सी क्रिया बता रहा हूं जो कि आप आमतौर पर कर सकते हैं, कहीं भी कर सकते हैं। जिनको पैर के तलवों से संबंधित कोई भी समस्या हो, कईयों को यहाँ भी इन नसों में भी खिंचाव आता है, ऐंठन आता है, पैर रखते हैं तो चला नहीं जाता, ऐसी बहुत सारी समस्याएं केवल इतने से पैर में हमें देखने को मिलती हैं। तो क्या करना चाहिए उसके लिए देखिए, सीधा दंडासन में बैठकर पैर की अंगुली और अंगूठों को आगे पीछे मूवमेंट करना। मैंने एक अनुभव और लिया है कि पैरों को ऐसे आगे खींचने वाली क्रियाएं कई लोग करते हैं तो उनको यहाँ पर दर्द आना शुरू हो जाता है, क्रैम्प आने शुरू हो जाते हैं। तो आप वो क्रिया छोड़ दीजिएगा, जिनको सही रहता है वो कर सकते हैं, जिनको सही नहीं रहता है उनको नहीं करना। तो ये एक क्रिया जो कि हमारे पैर के तलुओं को ठीक करती है, हमारे पैर के तलुओं में सुन्न को कम करती है। इस क्रिया का कोई नुकसान तो है नहीं, कर तो वैसे ही सकते हैं। और वैसे भी पूरे शरीर की हमारी स्नायु तंत्र है उससे ये अंगुलियां जुड़ी हुई हैं। तो इनको रोज़ अगर पाँच पाँच मिनट पाँच मिनट इस तरीके से देखिए, पहले तो इनको आगे पीछे इस प्रकार मूवमेंट करना, पहला तो हल्का हल्का ये मूवमेंट, ये दो मिनट कर लीजिए, सुबह भी कर लीजिए, शाम को भी कर लीजिए, दोपहर में भी कर लीजिए। इसमें किसी प्रकार का कोई खाने पीने का कोई सिस्टम है नहीं।
तो ये आप ज़रूर देखें कि पैर की जो हमारी अंगुलियां हैं, इनको अगर आगे पीछे इस प्रकार हम मूवमेंट करेंगे तो इससे हमारे आगे की जो चैनल है, ये ऊपर का चैनल है, इसमें ब्लड का सर्कुलेशन चलेगा और नीचे का जो चैनल है इसमें ब्लड सर्कुलेशन चलेगा। इससे हमें बहुत अच्छा रिलीफ महसूस होगा। हमारे पैरों में दो या तीन दिन में ही आपको महसूस हो जाएगा कि आप सोते हैं उस समय पैरों में क्या तकलीफ थी और उसमें कितने परसेंट कमी हुई है। ये आप करके देखें, फिर उसके बाद में देखिएगा इसका रिजल्ट क्या रहता है। ये तो पहली चीज़। दूसरा, आपको वो मालिश वाला तो बताया हुआ है, वो तो आप कर ही सकते हैं, सुबह शाम भी कर सकते हैं या रात को सोते समय भी कर सकते हैं, वो तो करना ही है, वो आपके नोस्टल एरिया तक, साइनस तक भी लाभ करता है। दूसरी आ, जो चीज़ है वो है इसी में स्टे करना, यानी अंगुलियों को आगे खींचिए, लगभग आधा मिनट यहाँ स्टे करिए, आगे खींच कर ऐसे रखिए। इससे आपको लगेगा कि ये जो नसें हैं इनमें आगे फ्रंट भाग में घुटने तक की नसें आपको खींचती हुई महसूस होंगी और ये बहुत अच्छी क्रिया है। इससे पैर के सारे स्नायु तंत्रों के ऊपर ब्लड का सर्कुलेशन पहुंच जाएगा। अब यहाँ से फिर वापस जो खींचेंगे तो रिटर्न रिवर्स खींचना है। इसमें रिवर्स में अंगुलियों को खींचने के साथ साथ पैर के तलवे को भी अपनी ओर खींचना। इससे क्या होगा, पैर के पीछे की पश्च भाग की जो नसें हैं ये भी आपके अच्छे खिंचाव में आएगी। तो ये दो चीज़ें, दो क्रियाएं आपको करनी है। तीसरा एक्यूप्रेशर का पॉइंट। पॉइंट क्या है, देखिए ये जो अंगुलियां हैं, इन अंगुलियों के नीचे गद्देदार जगह है सब में, इस अंगुली में भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, अंगूठे में भी है। ये गद्देदार जो जगह है इनमें हमारे बहुत सारे पॉइंट्स जाते हैं। इस गद्देदार जगह को जो है आप इस अंगुली से, जैसे दो अंगुलियां, अंगूठा और अंगुली के बीच में लेते हुए इस प्रकार आधा आधा मिनट ऐसे ऐसे कर सकते हैं। ऐसे ये जो मूवमेंट है ये आपके उन सारे स्नायु तंत्रों में एक स्टिमुलेशन, एक वाइब्रेशन पहुंचाएगा। और ये जो है ये पॉइंट्स बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। ये पैरों में झंझनाहट, सरसराहट उसमें भी लाभ करता है, बाकी पैर की जो एक्टिविटी है उसको ज़रूर बढ़ाएगा। आपको लगेगा एड़ी, जैसे एड़ी का दर्द भी कईयों को रहता है कुछ मात्रा में, मैं ऐसा नहीं कहता हंड्रेड परसेंट लोगों को ठीक होगा, लेकिन कुछ लोगों को इसमें एड़ी के दर्द में भी रिलीफ मिलेगा। और ये पूरी से जो नसें हैं यहाँ पर पैरों के अंदर एकदम से ऐसे एक्टिव हो जाएंगी और आपको लगेगा कि वाकई में मेरे पैर में अच्छा महसूस हुआ है, फील अच्छा लगा है। तो ये कर सकते हैं, इसकी जड़ों में भी कर सकते हैं, अंगुलियों की जो जड़ें हैं इन जड़ों में भी हमें ऐसे ऐसे ये मूवमेंट करना चाहिए, ये अंगूठे की जड़ में। ये कुछ क्रियाएं मैंने आपको बताई हैं जो कि 10-15 मिनट की क्रियाएं हैं, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। आपको अगर टाइम नहीं भी मिलता है तो आप आराम से ऑफिस में बैठे भी कर सकते हैं, घर पर बैठे भी कर सकते हैं, बहुत सारे काम हम कर सकते हैं। ये बहुत लाभकारी क्रिया है, जीवन में आपको ये लाभ दे और जीवन आपका स्वस्थ बने, ऐसी अपेक्षा करते हुए मैं Dr.Manoj Yogacharya लेता हूँ इजाज़त Trinetra TV के लिए त्रिनेत्र योगधाम से। नमस्कार।